नमस्कार दोस्तों, मैं rahul स्वागत करता हूं आप लोगों का अपने चैनल ELECTRICALKACOMMANDO पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ACB और VCB के डिफरेंस के बारे में कि ACB और VCB में क्या अंतर होता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे ACB के बारे में। तो ACB का फुल फॉर्म होता है एयर सर्किट ब्रेकर। इसका दूसरा पॉइंट ये है कि ACB जो है वो हमारे लो वोल्टेज के साइड में उपयोग होता है। इसकी वोल्टेज कैपेसिटी 450 वोल्ट तक होती है। ACB की एम्पियर कैपेसिटी 800 एम्पियर से लेकर 1000 एम्पियर तक की होती है। ACB को ज़्यादातर इस्तेमाल इंडस्ट्री में पीसीसी पैनल की लोड को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए किया जाता है। दोस्तों अब हम बात करेंगे कि एयर सर्किट ब्रेकर कितने प्रकार के होते हैं। दोस्तों पहला जो हमारा एयर सर्किट ब्रेकर होता है वो होता है एक्सल ब्लास्ट टाइप, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो होता है वो होता है क्रॉस ब्लास्ट टाइप और तीसरा जो होता है वो होता है रेडियल ब्लास्ट टाइप। अब इन तीनों एयर सर्किट ब्रेकर के बारे में हम एक एक करके जानेंगे। Axial blast type circuit breaker. Axial blast type circuit breaker में वायु की दिशा आर्क की ही दिशा में होती है, ठीक है। दूसरा है cross blast type. Cross blast type circuit breaker में वायु की दिशा आर्क की दिशा में लंबवत मीन्स 90 डिग्री पर होती है। Radial blast type. Radial blast type circuit breaker में वायु की दिशा रेडियली होती है। तो ये सारे पॉइंट हमने डिस्कस किया ACB के बारे में और अब हम डिस्कस करेंगे VCB vacuum circuit breaker के बारे में।
सेकंड पॉइंट, VCB को हाई वोल्टेज के लिए जो है वो डिज़ाइन किया जाता है। तीसरा पॉइंट, VCB 11 kilo volt एवं 33 किलो वोल्ट जैसे उच्च विभव के लिए उपयोग में लाया जाता है। चौथा पॉइंट, उच्च वोल्टेज के लिए इसे सीरीज में जोड़ा जा सकता है। पांचवा पॉइंट, VCB जो है उसमें मेंटेनेंस की आवश्यकता बहुत ही कम होती है, मतलब VCB में जो मेंटेनेंस चार्ज होता है वो बहुत ही कम होता है। आर्क की टाइमिंग स्मॉल और साथ ही हाई धाराओं सभी के लिए सामान्य होती हैं।
ACB के कंपेयर में VCB का लाइफ जो होता है वो ज़्यादा होता है, मतलब एयर सर्किट ब्रेकर से ज़्यादा हमारी VCB का लाइफ होता है।
Air circuit breaker means ACB के उल्टा VCB vacuum circuit breaker का विस्फोट जो है वो टाला जा सकता है। VCB बार बार ऑपरेशन के लिए उपयुक्त है। VCB ऑपरेटिंग कर्मियों की सुरक्षा को बढ़ाता है, मतलब जो इसे ऑपरेट करते हैं उनकी जो सुरक्षा होती है इसमें बहुत ज़्यादा होती है।
दोस्तों अगर आपका इस टॉपिक से रिलेटेड कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे एक लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे वीडियोस की आने वाली नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।